radhe radhe दोस्तों, housie things में आपका स्वागत है। आज हम आपको चार पाँच नंबर लड्डू गोपाल के लिए ये सुंदर सी ड्रेस बनाना बताएंगे। इसे हमने सलाई से बनाया है और इसमें हमने चोली थोड़ी अलग तरह से बनाई है, तो वीडियो को पूरा देखें। laddu Gopal की ड्रेस बनाने के लिए हमने ये दो कलर की ऊन ली है, पिंक और क्रीम कलर की, और हमने ये दस नंबर सिलाई ली है। दस नंबर सिलाई में हम फंदे डालेंगे। फंदे हम पिंक कलर की ऊन से डालेंगे। फंके फंदे लूज डालने हैं, इसलिए हम इसमें एक ये बारह नंबर की सिलाई लगाएंगे। ऐसे दो सिलाई को साथ में रखेंगे इस तरह से। अब हम इसमें फंदे डालेंगे। ऊन को ऐसे रखेंगे, इस तरह से निकालेंगे और ऐसे इस तरह से। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जाके क्लिक कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए हम इसमें आपको सौ फंदे डाल के दिखाते हैं। इसमें हमने सौ फंदे डाल लिए हैं। अब ये जो बारह नंबर की सिलाई है उसको हम इस तरह से खिसकाएंगे ऐसे। ये हमने निकाल दी है। ये देखिए फंदे बहुत ही लूज हो गए हैं। ऐसे ही लूज फंदे हमें डालने थे। अब हम इसमें क्रीम कलर की ऊन लगाएंगे। ऐसे ही हम ये पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। इसको हमें ऐसे सीधा सीधा बुनना है। चलिए बुन के दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। सिलाई हमने पूरी सीधी बना ली है। अब इसमें बुनाई हम उल्टे तरफ से डालेंगे। तो अब हम इसके उल्टे साइड आ गए हैं। तो इस तरह से दो फंदे हम ऐसे साथ में उल्टे बुनेंगे। अब इसे हमें निकालना नहीं है। ये धागा हम इस तरह से आगे करेंगे और इन्हीं फंदों को एक बार सीधा बुनेंगे इस तरह से। फिर से धागा अपने तरफ करेंगे धागा, और फिर से दो फंदों को हम एक साथ उल्टा बुनेंगे। उल्टा बुना, फिर धागा आगे किया ऐसे, और इस तरह से फिर इन्हें सीधा बुना। फिर से धागा अपने तरफ किया और दो फंदों को उल्टा बुना एक बार हमें उल्टा बुनना है और फिर धागा ऐसे करेंगे और इसी को एक बार हम ऐसे सीधे बुनेंगे, जिससे फंदे ना घटेंगे और ना बढ़ेंगे। फिर धागा अपने तरफ किया, फिर से दो फंदों को एक साथ बुना, इस तरह से उल्टा बुनेंगे, फिर धागा ऐसे करेंगे और फिर इन्हीं फंदों को फिर से हम ऐसे सीधा बुनेंगे। ये सिलाई हमें ऐसे ही कंप्लीट करनी है इस तरह से। चलिए तो ये सिलाई हम आपको कंप्लीट करके दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। ये सिलाई हमने पूरी कंप्लीट कर ली है उल्टी तरफ से। अब हम इसके सीधे तरफ आ गए हैं। देखिए इस तरह से बुनाई आएगी और ये फंदे हमें थोड़े लूज ही बुनने हैं। अब हम इसके सीधे तरफ हैं तो सीधे तरफ से इसे हम पूरा सीधा सीधा बुनेंगे और आप पिंक कलर की ऊन लगाएंगे। इन सभी फंदों को ऐसे ही हमें सीधा सीधा बुनना है। तो चलिए ये सिलाई हम कंप्लीट करते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। सीधे तरफ से पूरी सिलाई हमने सीधी बना ली है। अब हम इसके उल्टे तरफ आ गए हैं। तो फिर जैसे हमने पहले बनाया था, दो फंदों को हम ऐसे एक साथ बुनेंगे, ऐसे उल्टा बुना, फिर ये धागा आगे किया और इन्हीं फंदों को सीधा बुना, फिर से धागा ऐसे अपने तरफ किया और इन दोनों फंदों को उल्टा बुना, फिर धागा ऐसे आगे किया और इन दोनों फंदों को सीधा बुना। इसी तरह हम इसको दोहराते चले जाएंगे इस तरह से। और जब हम इसके सीधे तरफ आएंगे, ऊन चेंज करेंगे और पूरी सिलाई हम सीधी बुनेंगे। देखिए इस तरह से इसमें बुनाई आएगी। तो चलिए इसे हम बना के दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि हमने इसमें कितनी सिलाई बनाई हैं। इसे हमने इतना बना लिया है। देखिए कितनी सुंदर डिजाइन आई है। इसमें हमने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस लाइनें बनाई हैं, यानी कि इसमें हमने बीस सिलाई बुनी है और इक्कीसवीं सिलाई ये है, इक्कीसवीं सिलाई ये है। अब बाईसवीं सिलाई पर हम फंदे घटाएंगे। तो दो दो फंदों को, सॉरी तीन तीन फंदों को हम इस तरह से एक साथ बुनेंगे इस तरह से, और ये सिलाई हम इसी तरह कंप्लीट करेंगे।
चलिए तो ये सिलाई हम आपको कंप्लीट करके दिखाते हैं। इसके हमने फंदे घटा दिए हैं। अब इसमें हम दो सिलाई ऐसे सीधे सीधे बुनेंगे, सीधे तरफ से सीधी और उल्टे तरफ से उल्टी बुनेंगे। तो चलिए हम इसमें दो सिलाई बुन के दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। इसका धागा हमने कट कर दिया है, इसमें हमने दो सिलाई बुन ली थी। अब हम इस धागे को सुई में डालेंगे, इस फंदे में हम ऐसे नॉट लगाएंगे जिससे कि ये फंदा निकले नहीं। अब इस धागे को हम ऐसे अंदर कर देंगे और फिर कट कर देंगे इस तरह से। हम आपको डोरी बनाना बताएंगे। अगर आप क्रोशिए से बनाना चाहें तो क्रोशिए से बना सकते हैं, नहीं तो हाथ से इस तरह से बना सकते हैं। इसमें हमें ऐसे नॉट लगानी है, चेन स्टिच बनानी है इस तरह से। चलिए तो बना के दिखाते हैं। ये हमने डोरी बना ली है। अब इसको हम, हमने इसे ऐसे सुई में डाल लिया है। अब इस तरह से ये सारे फंदे हम इस डोरी में उतार लेंगे। अब हम चोली बनाएंगे। चोली बनाने के लिए हमने ये पट्टी बना ली है। इसमें हमने चालीस फंदे डाले हैं और जो बुनाई हमने इसमें घेर में बनाई थी उसी बुनाई को बनाया है। इसमें हमने एक दो तीन, तीन लाइनें बनाई हैं, यानी कि छह सिलाई बुनी हैं। अब हम फंदे घटाएंगे तो ऐसे दो दो फंदों को एक साथ बुनेंगे। इसमें हम पिंक कलर की ऊन लगाएंगे इस तरह से, और जो फंदा आएगा उसे इसमें लेंगे। फिर से दो फंदों को हम ऐसे एक साथ बुनेंगे। इसी तरह हम ये सारे फंदे घटाएंगे, सॉरी तेरह फंदे घटाएंगे।
तो चलिए हम आपको तेरह फंदे घटा के दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। हमने ये पट्टी बना ली है, इसके हमने फंदे घटा दिए हैं। अब हम इसमें फंदे उठाएंगे तो इसको हम इस तरह से रखेंगे और इधर ये जो फंदे दिख रहे हैं इन्हीं में हम सात फंदे इधर उठाएंगे और सात फंदे इधर। टोटल हमें चौदह फंदे उठाने हैं। फंदे हम इस तरह से उठाएंगे। एक, ये जो फंदे दिख रहे हैं इन्हीं में उठाने हैं। दो, तीन, चार, पाँच। इसमें हमने चौदह फंदे उठा लिए हैं। अब इसको ऐसे हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। इसे हमें दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुनते हुए लंबा करना है। तो चलिए हम इसको बुन के दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि हमने इसमें कितनी सिलाई बुनी है। इसे हमने इतना बना लिया है, इसमें हमने बारह सिलाई बुनी है उल्टी और सीधे दोनों तरफ से मिलाकर। अब हम इसके फंदे घटाएंगे तो ऐसे दो दो फंदों को एक साथ बुनेंगे, फिर जो फंदा आएगा उसे इसमें लेंगे, फिर से दो फंदों को एक साथ बुनेंगे। इस तरह हमें ये सारे फंदे घटाने हैं। तो चलिए ये फंदे घटा के दिखाते हैं, फिर बताएंगे कि आगे हमें क्या करना है। इसके फंदे हमने घटा दिए हैं। अब ऐसे ही हम इस साइड भी बुनेंगे। चौदह फंदे हम इधर उठाएंगे और जैसे हमने इसको बुना है वैसे इधर भी बुनेंगे। इधर हम ये क्रीम कलर की ऊन लगाएंगे। इसे हमने इतना बना लिया है। इसमें हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः लाइनें बनाई हैं, यानी कि बारह सिलाई बुनी हैं। अब हम इसको इस तरह से ऐसे उल्टा करेंगे और इस धागे को सुई में डालेंगे इस तरह से। और अब हम ऊपर ऐसे सिलाई लगाएंगे। इधर हमने सिलाई लगा दी है। अब इसको ऐसे रखेंगे, आएंगे।
इधर हमें सिर्फ थोड़ी सी जगह छोड़नी है बाजू के लिए इतनी, और इधर तक सिलाई लगानी है। एक तरफ हमने देखो सिलाई लगा ली है, ऐसे ही हम इधर भी सिलाई लगाएंगे और थोड़ी सी जगह इधर छोड़ देंगे। इधर से इधर तक सिलाई लगानी है। इसमें हमने देखो दोनों तरफ सिलाई लगा ली है। इस तरह से अब हम इसको ऐसे सीधा करेंगे। ये देखिए कितनी सुंदर सी चोली और कैप बन गई है। अभी हम आपको पहना के दिखाते हैं। ये हमने चार नंबर लड्डू गोपाल के लिए बनाई है। अभी हम आपको तीन नंबर लड्डू गोपाल को पहना के दिखा रहे हैं। अब चोली पहनाएंगे। ये देखिए हमारे लड्डू गोपाल जी कितने अच्छे लग रहे हैं। ये पांच नंबर लड्डू गोपाल को एकदम फिक्स आएगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और शेयर करें।